हेलो बच्चों, आज के अपने इस वीडियो में हम आपके लिए लेके आए हैं नामन यानी कि नाम के शब्द रूप। बच्चों, नामन जो है एक संज्ञा है और एक नपुंसक लिंग शब्द है, यानी कि ये ना स्त्री ना पुरुष किसी भी जाति का बोध नहीं कराता, इसलिए ये नपुंसक लिंग है और एक संज्ञा शब्द है, ठीक है। आज हम लोग इसके शब्द रूप पढ़ने जा रहे हैं। तो बच्चों, शब्द रूप में क्या क्या होता है? शब्द रूप में विभक्तियाँ होती हैं, प्रथमा से लेकर सप्तमी तक एक संबोधन होता है और तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन, बहुवचन। एक वचन एक व्यक्ति के लिए, द्विवचन दो व्यक्तियों के लिए, बहुवचन बहुत से व्यक्तियों के लिए, ठीक है। विभक्तियों के कुछ चिन्ह होते हैं, विभक्तियों की पहचान उनके कुछ विभक्ति चिन्हों के माध्यम से होती है, जो कि हम लोगों ने कारक वाले चैप्टर में पढ़ा था, कारक और उनकी विभक्तियाँ और उनके चिन्ह, ठीक है। तो आज हम लोग शब्द रूपों को भी विभक्ति चिन्हों के माध्यम से समझेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। नामन का प्रथमा विभक्ति का एक वचन है नाम, द्विवचन है नाम, नामनी या नामनी, बहुवचन है नामानि। द्वितीय का इसका प्रथमा का चिन्ह है ने, ठीक है। प्रथमा का चिन्ह होता है जो वो ने होता है। तो अगर एक नाम की बात की जाएगी तो नाम ने, तो नाम प्रयोग होगा, ठीक है। अगर दो नामों की बात की जाएगी तो नामनी, नामनी, ठीक है, दो नामों ने। नामानि बहुत से नामों ने, ठीक है। द्वितीया, द्वितीया का एक वचन है नाम, द्विवचन है नामनी या फिर नामनी, बहुवचन है नामानि। द्वितीया का चिन्ह होता है बच्चों को, ठीक है, को। तो यहाँ पे एक नाम को नाम हो जाएगा, नामनी दो नामों को, नामानि बहुत से नामों को, ठीक है। तृतीया, तृतीया का एक वचन है नामना, नामना, द्विवचन है नामभ्याम, बहुवचन है नामभि, नामभि। बच्चों, तृतीया का चिन्ह होता है से या फिर के द्वारा, ठीक है। तो यहाँ नामना में एक नाम की बात की जाएगी तो एक नाम से या एक नाम के द्वारा, नामाभ्याम दो नामों से या दो नामों के द्वारा, नाम भी बहुत से नामों से या बहुत से नामों के द्वारा, ठीक है। चतुर्थी, चतुर्थी का एक वचन है नामने, द्विवचन है नामाभ्याम, बहुवचन है नामभ्या। तो यहाँ पे चतुर्थी का चिन्ह होता है को या फिर को या के लिए, ये देने के अर्थ में प्रयोग होता है, संप्रदान कारक होता है इसमें, ठीक है, को या के लिए। नामने में क्या हो जाएगा, एक नाम को या एक नाम के लिए नामाभ्याम, दो नामों को या दो नामों के लिए नामाभ्या, बहुत से नामों को या बहुत से नामों के लिए, ठीक है। पंचमी, अगला है पंचमी। पंचमी का एक वचन है नामना, द्विवचन है नामाभ्याम, बहुवचन है नामभ्या, नामभ्या।
पंचमी का चिन्ह होता है से, जो कि प्रयोग होता है अलग होने के अर्थ में, अपादान कारक होता है इसमें, से जो अलग होने के अर्थ में, ठीक है। यहाँ पे एक नाम से नामना, एक नाम से नामाभ्याम, दो नामों से नामभ्या, दो से अधिक या बहुत से नामों से, ठीक है। षष्ठी, षष्ठी का एक वचन है नामना, द्विवचन है नामनो, बहुवचन है नामनान, नामनान, ठीक है। षष्ठी का चिन्ह होता है बच्चों का, की, के, ये संबंध बताने के लिए प्रयोग होता है, किसी का किसी के साथ संबंध बताता है। तो यहाँ नामना एक नाम का, नामनो दो नामों का, नामनान बहुत से नामों का हो जाएगा, ठीक है। सप्तमी, सप्तमी का एक वचन है नामनि या नामनि, द्विवचन है नामनो, बहुवचन है नामसु, नामसु, ठीक है। सप्तमी का चिन्ह होता है बच्चों में या फिर पर, इसमें अधिकरण कारक होता है। तो यहाँ पे नाम नहीं है तो नाम क्या हो जाए, एक नाम में या एक नाम पर, नामनो बहुत दो नामों में या दो नामों पर, नामसु बहुत से नामों में या बहुत से नामों पर, ठीक है। संबोधन, संबोधन आप लोग जानते हैं, संबोधित करने के लिए या पुकारने के लिए प्रयोग करते हैं। तो यहाँ पे एक नाम को संबोधित किया जा रहा है हे नाम, दो नामों को संबोधित किया जाएगा तो हे नामनी, और बहुत से नामों को संबोधित किया जाएगा तो हे नामानी, ठीक है। तो बच्चों आप लोग इस प्रकार से समझ गए होंगे कि ये शब्द रूप के प्रयोग कैसे होते हैं, ठीक है। अब इसको आपको याद कैसे करना है, आपको याद करना है नाम नामनी नामानि, नाम नामनी नामानि। तो आप लोग देख रहे हैं कि यहाँ पे नाम नामनी नामानि जो प्रथमा द्वितीय विभक्ति के जो सारे वचन हैं, देखिए एक वचन एक जैसे हैं, द्विवचन दोनों एक जैसे हैं और बहुवचन एक जैसे हैं। तो आप लोग एक लाइन याद करेंगे, दूसरी लाइन आपको याद करने की आवश्यकता नहीं है। आपको पता है कि प्रथमा द्वितीय के रूप एक जैसे चलते हैं। आप लोगों ने इसको अपने दिमाग में एक पिक्चर बनाई और याद कर लिया, ठीक है। अब आते हैं तृतीया में। नामनाः नामभ्याम नामभि, नामने नामभ्याम नामभ्यः, नामनः नामभ्याम नामभ्यः, नामना नामनो नामनः नामनो नाम नाम नाम, नामनि नामनो नामसु, हे नाम हे नामनि हे नामानि, ठीक है। तो यहाँ पे आपने देखा कि देखिए हमको फिर से इसमें कुछ कॉमन वर्ड मिल गए जो एक जैसे हैं, नामना नामना, पंचमी और षष्ठी का जो एक वचन है नामना नामना वो एक जैसा है। यहाँ पे तृतीय चतुर्थी पंचमी का जो द्विवचन है वो भी नामाभ्याम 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 है, और चतुर्थी पंचमी का बहुवचन नामाभ्या नामाभ्या है, ठीक है। तो यहाँ पे दोनों दो लाइनें एक जैसी हैं पूरी प्रथमा द्वितीय की।
ये आपने याद कर लिया और इतने आपने अगर एक जैसे याद कर लिए और ये देखिए यहाँ पे नामनो नामनो षष्ठी सप्तमी का द्विवचन भी समान है। तो ये आपने याद कर लिया एक साथ, बाकी बचा कितना? आपको ये नामना नामने इनकी जगह याद करनी है, यहाँ पे नामा भी इसकी जगह याद करनी है, नामा सो ये तो आप ना यहाँ पे ये सा के साथ छोटा ऊ की मात्रा हो, ये जहाँ भी हो सप्तमी बहुवचन ही होता है। आप लोग इसको याद कर सकते हैं, ठीक है। ये मतलब किसी भी रूप में हो, ज़रूरी नहीं है नाम में ही है। राजा आत्मा, ये और भी जितने शब्द रूप हैं उसमें यहाँ पे सा के साथ छोटे ऊ की मात्रा होगी, वहाँ पर सप्तमी का बहुवचन ही होगा, ठीक है। तो आप लोग इन शब्द रूपों को याद करिए, अपनी कॉपी में लिखिए, ठीक है। अगर कहीं पे कुछ समझ में नहीं आता है कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, ठीक है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो ये इसको लाइक करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, ठीक है। और हमारे ऐसे ही ज्ञानवर्धक वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, बाय बाय।